दोस्तों अगर आपको भी मुंबई इंडियन्स की जीत पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें और कॉमेंट बॉक्स में जोफरा आच्रर से हार्दिक पांडिया और सूरेक कुमार ने जो बदला लिया है वो आपको कैसा लगा वो बताना हमें ना भूलें आप बेल डन हर्दिक पांडिया या सूरेक कुमार कॉमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं या फिर आप कॉमेंट बॉक्स में कॉंग्रेशुलेसंस मुंबई लिखें क्योंकि मुंबई ने जिस प्रकार से आज जोफरा आच्र और रायस्थान से बदल लिया है वो आपको बता दें कि रायस्थान के खिलाफ सांदार बल्लेवाजी करते हुए पहले मुंबई इंडियन्स ने टॉस जीत कर आज 133 बरन जैसा बड़ा स्कूर खड़ा किया आपको बता दें कि इसमें सूरुकुमार की सांदार पारी थी सूरुकुमार ने धुमादार बल्ले अन्त में महज 19 गैंदों में 30 रन ठुक कर रायस्थान के गैंदवाजों की जमकर दुनाई कर दी लेकिन रायस्थान के गैंदवाज जोफरा आचर बहतरीन गैंदवाजी कर रहे थे एक वार तो बीच मैस में ऐसा मौका आया जब हार्दिक पांडिया के अगर ये गैंद ये कैसी गैंद थी आलाकि जोफरा आचर की ये गैंद साइद उनके हाथ से फिसल गी क्योंकि ओस पड़ रही थी लेकिन इसके बाद फिर से जोफरा आचर की एक गैंद सामने वाले बले बाज सुर्रीकुमार यादव के चहरे पर जा लगी जिसके बाद मैदान में फिजि को मार करो नहीं बता दिया कि वो कितने बहतरीन ख्लाडी हैं यह छक्का देखें किस प्रकार से वो जोफरा आर्चर जैसे बहतरीन गैंद वाज को मार रहे हैं जोफरा आर्चर जैसे बहतरीन गैंद वाजों में से एक हैं इसके बाद हार्दिक पांडिया ने भी जोफरा आर रायस्थान की सुरुवात भीहत खराब रही और उनको जल्दी जल्दी विकेट गिरने लग गए। लेकिन जौस बटलर ने सांदार पारी खेल कर मैंच में थोड़ी जान वचाय रखी। लेकिन अंत में मुंबई इंडियन्स की गेंदवाजों के सामने रायस्थान के बल्ल लिखना ना भूलें और हाँ इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और हार्दिक पांडिया और सूरिकुमार ने जो जोफरा आर्चर से बदला लिया था उस पर आपकी क्यार आये है वो हमें कॉमेंट बॉक्स में बताना बिल्कुल ना भूलें क्योंकि इन द त्रिन खेल दिखाया है